अरे पढ़ने वालों, अरे पढ़ने वालों, आज दूंगा आपको ऐसी अपडेट जो रिजल्ट के बारे में, copy checking, cbse result, result कब आएगा, वेटेज क्या हो सकता है और अब आगे आप क्या कर सकते हो, इसके बारे में इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं। बिल्कुल ऑथेंटिक सूचनाएं, कोई झूठ नहीं, कोई मतलब वो नहीं जो आपको उल्लू बनाने वाली बात है, सच बात करेंगे बिल्कुल, क्योंकि Exam Jankari आपका ट्रस्ट है, आपका विश्वास है और इसीलिए चैनल बनाया गया था। 10वीं और 12वीं का रिजल्ट कब आएगा, ये सबसे बड़ा सवाल है इस टाइम, और वेटेज कितना होगा, तो इसकी कुछ अपडेट्स है मेरे पास, फटाफट बताता हूँ। सबसे पहले तो 10वीं और 12वीं के रिजल्ट की कोई भी ऑफिशियल सूचना सीबीएसई ने नहीं दी है। इससे पहले कि मैं सीबीएसई की बात करूं, स्टेट बोर्ड के बच्चे भी कमेंट कर रहे थे, भैया आपका चैनल तो Exam Jankari सारे स्टेट बोर्ड के लिए भी है, आप तो फिर सीबीएसई की बात करते हो। ऐसा नहीं है। State board of Uttar Pradesh, West Bengal, Maharashtra, Kerala, Tamil Nadu etcetera have already declared the results, while other boards are still expected to release them soon. ये सारे बोर्ड जो मैंने यहाँ लिखे हैं व्हाइट बैकग्राउंड से, इनके रिजल्ट आ चुके हैं और जो बच्चे इस बोर्ड के हैं वो कमेंट कर देना। अगर आप यूपी बोर्ड के हो, वेस्ट बंगाल बोर्ड के हो, महाराष्ट्र के हो, केरला के हो, तमिलनाडु के हो, अगर आप इन बोर्ड से हो तो प्लीज कमेंट करिएगा और आपके मार्क्स कैसे आए, कितना अच्छा स्कोर किया, जो भी हुआ वो आप कमेंट करिएगा। और स्टेट के बोर्ड के रिजल्ट आने वाले हैं। अब जो Icse और सीबीएसई की बात है, देखिए, in the first week of July board like Icse, Telangana, Jharkhand, Punjab etcetera are expected to release the result. तो जो बच्चे Icse के हैं, तेलंगाना, झारखंड, पंजाब, उनका रिजल्ट जुलाई के फर्स्ट वीक में आ सकता है। ये अपडेट मैंने आपको दे दी है। State universities are also starting their registration process soon. CUET के अलावा स्टेट यूनिवर्सिटी भी अपने रजिस्ट्रेशन प्रोसेस शुरू कर रही है। मतलब अगर आपने सीयूईटी का फॉर्म नहीं भरा तो इसका मतलब ये नहीं कि आपका एडमिशन नहीं होगा, आपका एडमिशन होगा। बहुत सारी स्टेट यूनिवर्सिटी जो सीयूईटी के थ्रू एडमिशन नहीं ले रही है इस साल, उनका फॉर्म निकल गया है या हो निकलने वाला है, उनके फॉर्म पर नजर रखिए। आपके आसपास जैसे मेरठ के बच्चे चौधरी चरण सिंह यूनिवर्सिटी का फॉर्म भर सकते हैं, मेरठ यूनिवर्सिटी का पहले नाम था। ऐसे ही हर शहर के आसपास कोई यूनिवर्सिटी होती है, वहां का फॉर्म भर लीजिए। लेकिन अगर आप सीयूईटी का फॉर्म भर चुके हो तो आप सीयूईटी के लिए तैयारी कर सकते हो। मेरे साथ जूम बैच चल रहा है हमारा, अभी भी आप उसमें आ सकते हो फिजिक्स के लिए। CBSE has yet not shared any update on result yet. जैसे कि मैंने हमेशा बताया, सीबीएसई ने कुछ भी मुंह नहीं खोला। अरे पढ़ने वालों, जितने भी वीडियो आप देखते हो कि इस दिन आएगा, ये वेटेज रहेगा, सब झूठ है। सीबीएसई ने कुछ नहीं बोला अब तक कब रिजल्ट आएगा। CBSE board result will be based on term first and term two and internal marks. अभी तक जो सीबीएसई की हमारे पास लेटेस्ट अपडेट है ऑफिशियल, सीबीएसई ने बस ये कहा था कि जब हम फाइनल रिजल्ट बनाएंगे उसमें हम टर्म 1, टर्म 2 और इंटरनल मार्क्स भी इंक्लूड करेंगे। हालांकि मैं आपको बता दूं, बच्चे डिमांड कर रहे हैं बड़ी संख्या में कि आइदर ऑफ बेस्ट टर्म उनको दिया जाए।
और वो भी सब्जेक्ट वाइज, कि जिस सब्जेक्ट का जिस टर्म में बेस्ट नंबर हो वो दे दिए जाएं। बच्चे बड़ी संख्या में इसकी डिमांड कर रहे हैं। वो बात अलग है कि सीबीएसई ने अभी तक कुछ भी इस बारे में कोई पॉजिटिव थॉट नहीं दिया है, लेकिन ऐसे ही बहुत सारे बच्चे हैं जो चाहते हैं कि दोनों वेटेज लिए जाएं, टर्म फर्स्ट टर्म टू। कुछ बच्चे फिफ्टी फिफ्टी चाहते हैं, कुछ बच्चे थर्टी सेवेंटी चाहते हैं। उनका कहना है कि फर्स्ट टर्म में तो बहुत चीटिंग हुई है तो उसका थर्टी लो, इसका सेवेंटी लो। कुछ बच्चे चाहते हैं फिफ्टी फिफ्टी लो। सीबीएसई क्या चाहती है? सीबीएसई ने अभी तक यही कहा है, ये नहीं कहा कितना परसेंट लेंगे, पर सीबीएसई ने कहा कि जब टर्म टू के रिजल्ट कॉपी चेक हो जाएंगी, एग्जाम हो जाएंगे, उसके बाद हम डिसाइड करेंगे किस बोर्ड का कितना, किस वाले टर्म का कितना वेटेज लेना है। तो सीबीएसई का वेट अभी हम कर रहे हैं, क्या कहते हैं। <coughs> इसके अलावा आर you excited या वरीड अबाउट द रिजल्ट? अगर आपको अपने रिजल्ट की चिंता है, आप एक्साइटेड हैं तो कमेंट करके बताइएगा। Are you preparing for some competitive exams? क्या आपने किसी एग्जाम का फॉर्म भरा है? उस एग्जाम का नाम जरूर कमेंट करिएगा, मैं आपको आपके कमेंट का रिप्लाई करूंगा। Which exam are you preparing for and how? कौन से एग्जाम की तैयारी कर रहे हो आप या करने वाले हो और किस तरह तैयारी कर रहे हो, वो भी आप कमेंट करिए। आपको वेटेज की क्या चिंता है ये भी आप कमेंट करिए, और ये भी बताइएगा आप वेटेज क्या चाहते हो, आपके मन से हिसाब से क्या होना चाहिए। देखो होगा तो ही सीबीएसई चाहेगी, अभी सीबीएसई ने कुछ बोला नहीं। आपका क्या मानना है, best of either term, best of either term subject wise, या फिर फिफ्टी फिफ्टी या थर्टी सेवेंटी या सेवेंटी थर्टी, आप क्या चाहते हो? आज पता चल जाएगा आपके कमेंट सेक्शन से कि ज्यादा बच्चे किस फेवर में।